अस्तामनेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बेक टुटब स्मार्टीज, ट्रामा सीरियल 22 कदम आहरकर लड़कियां टॉर्नमेंट की त्यारी के लिए पिल्कुल रेडी हैं यहाँ पर वो चाहती हैं कि टॉर्नमेंट की त्यारी करें और आगे भर सकें लेकिन जुनेद उने कह देता है कि टॉर्नमेंट की त्यारी तो वो करवाते का लेकिन कोचिंग नहीं कर सकता तबी सैमी ने अपने पलीस वाले कोच को दूर से आते देखा तो फोरन से पहले चीह उठी, वो देखो हमारा कोच आगया यहां पर आये तो सभी बहुत हुश हुए, हमारा नया कोच तो यहां पर फरी कहने लगी, मैंने तो सुना था पलीस वाली जॉप में छुटी नहीं मिलती तो मुस्कुराते हुए कोच कहने लगा, सस्पेंशन तो मिलती है न मुझे भी क्रिकट का बहुत जनून है, बहुत करेस है, तभी तो मैंने सस्पेंशन ले ली बस ऐसे ही यह कोच अब उन्हें क्रिकट के रूल्स पताते हुए कहने लगा, मेरा मानना है कि यह गेम 22 कدم की नहीं, बलकि इसमें तो पहले कدم पर ही फैसला हो जाता है कि खिलाडी कैसा है, वो खेल सकता है या नहीं, इसलिए आप लोगों को पूरी हिम्मत से, पूरी लगन से यह जंग जीतनी है करियाना ने इस टीम का नाम तगड़ा लेवल रखा तो कोश भी जोर से कहने लगा, क्या इस तगड़े लेवल के लिए आप लोग त्यार हैं तो टीम पूरी ही पुट जोशी से बोली, यास हम त्यार हैं दूसी तरफ अब कोश ने नई नई ट्रिक्स उने बताना शुरू कर दी, किस तरह न से बोल को कैच करना है, किस तरह बला चलाना है गोया कोश ने कुछ कच्चे अंडे लिये, जिसकी मदद से वो लोगों का फैसला कर सकता है कि कौन अच्छा ख़ला रही है और कौन नहीं सबसे पहले उसने अंडा लीजे की तरफ पहेंका, लीजे ने जल्दी से उस अंडे को कैच कर लिया ऐसे ही बारी फिर फरी की भी आकी, जब फरी के पास अंडा गया, फरी उसे कैच नहीं कर पाई, कि अंडा उसके कंदे से टकरा कर तूट गया अब यहां पर लीजा की तो हसी ही नहीं रुकी, बहुत ही मजाग करने लगी वो फरी को, फरी को बहुत गुसाया इसलिए उसने सोच लिए अब ज़्यादा से ज़्यादा त्यारी करनी है, घर जाकर भी हर वक्त वो अंबर के साथ प्रैक्टिस ही करती रहती है रात का वक्ता, कि वो फिर से प्रैक्टिस कर रही थी, मा ने देखा कि कमरे में दोनों बेटियां मजूद नहीं थी हर बड़ाती हुई बाप के पास है, यह कहने लगी, वो दोनों कमरे में मुझूद नहीं मुझे लगता है, किसी नहीं किड्नैप कर लिया तो बाप मुस्कुराने लगा, किड्नैप नहीं किया, तुम्हारी लाडली टॉर्नामेंट की त्यारी के लिए निकली है, मा तो हका बका रह गे, यह कोई वक्त है टॉर्नामेंट की त्यारी का, लेकिन अब तो फरी पर भूद सवार है, कि जीतना है, और जीत कर ही दिखान तब ही तो वो दिन, राज, सुबो, शाम सिर्फ त्यारी में ही लगी है